नमस्कार दोस्तों, एक बड़ी महत्वपूर्ण खबर मिली है और उसके मुताबिक सुशांत सिंह राजपूत केस से जुड़ा हुआ ये बात है कि रिया चक्रवर्ती पिछले चार दिनों से हैदराबाद में कुछ लोगों से मिल रही हैं और ये बहुत ही गुप्त मीटिंग चल रही है। और इस मीटिंग के बारे में मैं चलिए आपको विस्तार से बताता हूँ कि जब से सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई और उसके बाद रिया चक्रवर्ती ड्रग्स के मामले में कई उसके जो सबूत मिले, कई चीज़ों के ऊपर जो भी उनके आरोप थे और जो भी उनका एक लिंक मिला, तो इस मामले में ncb ने रिया चक्रवर्ती और उसके भाई शौविक को पकड़ के अंदर कर दिया था। लगभग एक डेढ़ महीना रहे दोनों जेल के अंदर, लेकिन बेल पे वो बाहर आ गए। अब बाहर आने के बाद कुछ दिनों तो ये लोग बिल्कुल शांत रहे, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही तीन चार महीना बीता, रिया चक्रवर्ती ने अपना रुख कर लिया साउथ इंडिया की तरफ और साउथ इंडिया के मूवी में उसने काम ढूंढना चालू किया। वहाँ उसे कुछ काम मिल भी गया है। वो इसने इसलिए किया कि mumbai पे हर किसी की नज़र रहती है और mumbai में कौन क्या एक्टिविटीज़ कर रहा है, कौन किससे मिल रहा है, कौन किससे बातें कर रहा है, ये सारी एक्टिविटीज़ पे नज़र हर किसी की रहती है। यहाँ तक कि न्यूज़ चैनल्स हो, मीडिया चैनल्स हो, पत्रकार हों जो घूमते हैं पेपराजी, उनका हो, हर किसी का नज़र रहता है। तो इन सब से बचने के लिए रिया चक्रवर्ती ने अपना रुख साउथ इंडिया की तरफ कर दिया और साउथ इंडिया की एक्टिविटीज़ के बारे में bollywood तक, वो mumbai तक आने में बहुत समय लगता है, क्योंकि वहाँ पे कई ऐसे चीज़ें हैं जो कि हाईलाइट नहीं हो पाती है। और अब पिछले दिनों कुछ ऐसे लोगों से रिया चक्रवर्ती की मुलाकात हुई है जो इस केस में रिया चक्रवर्ती को पीछे से मदद कर रहे हैं और जो लगातार रिया चक्रवर्ती के संपर्क में हैं। और ये संपर्क सिर्फ और सिर्फ फ़ोन कॉल के ज़रिए, और वो भी व्हाट्सएप कॉल के ज़रिए हुआ था, ऐसा कि मानना है, ऐसा कि कई चीज़ों में देखा गया है। अब रिया चक्रवर्ती की ये जो मुलाकात है, इसमें ये बात सामने निकल करके आई है कि रिया चक्रवर्ती इस केस में बेल पे बाहर है। रिया चक्रवर्ती इस केस में बेदाग बरी नहीं हुई है, छूटी नहीं है, वो बेल पे बाहर है। और बेल का मतलब ये होता है कि केस आपके ऊपर चलेगा, मुकदमा आपके ऊपर चलेगा, लेकिन टेम्प्रोरी तौर पे आप बाहर जा सकती हैं। और ये भी शर्त रहता है कि आप बाहर जा करके किसी भी गवाह, किसी भी सबूत के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगी और कोई भी ऐसा गलत काम नहीं करेंगे, नहीं तो बेल कैंसिल करके दोबारा फिर से आपको जेल में शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो रिया चक्रवर्ती अब ये चाहती है कि इस मामले से पूरी तरीके से उसे बरी कर दिया जाए और बरी होने के लिए इसमें क्या-क्या पेंच लगेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ये मानना चाहिए कि ये एक बहुत बड़ा हाई प्रोफाइल मामला है और इस मामले में बड़े वकील की ज़रूरत पड़ती है और बड़े वकील के लिए बड़ा पैसा चाहिए। और पिछले करीब लग रहा है कि डेढ़ साल से रिया चक्रवर्ती के पास कोई काम नहीं है, तो फाइनेंशियली तौर पे भी उसकी स्थिति उतनी अच्छी नहीं है।
लेकिन अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक जो लोग से मीटिंग हुई है वो लोग इसे फाइनेंशियली भी सपोर्ट कर रहे हैं और वो लोग इसे मेंटली भी सपोर्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ जो वकील वगैरह का जो सपोर्ट है वो सारे सपोर्ट कर रहे हैं और उन सब का एक ही उद्देश्य है कि रिया चक्रवर्ती को इस मामले से बचा लिया जाए, इस मामले से बेदाग बरी कर दिया जाए। लेकिन ये लड़ाई काफ़ी बड़ा है और ये हाई प्रोफाइल एक केस है और एक तरफ सुशांत सिंह राजपूत जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, दूसरी तरफ सुशांत सिंह राजपूत के फैंस जो कि पूरे वर्ल्ड में मौजूद हैं और पूरे वर्ल्ड से वो लड़ाई लड़ रहे हैं। ये लड़ाई काफ़ी लंबी है और इस लड़ाई में हमें उम्मीद है कि कहीं ना कहीं सुशांत सिंह राजपूत के फैंस को ज़रूर जीत मिलेगी। और तीसरी तरफ जो जांच एजेंसियां है वो भी ये चाहती हैं कि इस केस को जल्दी सॉल्व कर दें ताकि उनका भी एक रेपुटेशन है वो बना रहे और जो सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं वो भी सेटिस्फाइड रहें कि चलो एक एजेंसियों पे उनका जो विश्वास है वो भी एक बहुत बड़ा एक नाम है, बहुत बड़ा एक काम है। तो इसको लेकर के लगातार हर विषय पे नज़र बनी हुई है। लेकिन रिया चक्रवर्ती का ये स्टेप भी शक के दायरे में है, तो इसके ऊपर भी लगातार आपकी नज़र बनी रहनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत।